हेलो एवरीवन, नमस्कार। मैं रिचा तिवारी, राष्ट्रीय कृषि छात्र संघ की राष्ट्रीय उपाध्यक्ष छात्रा प्रकोष्ठ बोल रही हूँ। मैं आप सबके सामने ये वीडियो लेकर इसलिए प्रस्तुत हुई हूँ क्योंकि उत्तर प्रदेश कृषि छात्र संघ की सदस्यता और नामांकन फॉर्म ऑनलाइन आवेदन कैसे करें, ये उसके बारे में आपको बता सकूँ। उत्तर प्रदेश कृषि छात्र संघ जो है है वो किसानों और कृषि छात्रों के लिए दृढ़ संकल्पित है और इस परिप्रेक्ष्य में हम निरंतर आगे बढ़ रहे हैं। है 16 सितंबर 2021 से लेके 30 सितंबर 2021 तक ये आवेदन जो है हम कर सकते थे। आज उसकी लास्ट डेट है है और बच्चों ने मुझसे बोला है कि मैम फॉर्म फिल करते टाइम पे हमें एक कोई ना कोई डिफ़िकल्टी आ रही है, तो आप उस लिए ये वीडियो बना दें। तो चलिए सबसे पहले मैं आपको ये बता दूँ कि उत्तर प्रदेश कृषि छात्र संघ का मुख्य उद्देश्य जो है वो पर्यावरण संरक्षण है है जिसके तहत हमने हाल ही में दो लाख से ज़्यादा पौधों का वृक्षारोपण पूरे प्रदेश में कराया है। दूसरा जो है वो है छात्र संघ चुनाव, और जिसके तहत हम लोग राज्यपाल और मुख्यमंत्री जी से निरंतर प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से संवाद स्थापित करने में सफल रहे हैं। तीसरा जो है वो है किसान कल्याण मंच, और जिसके तहत हम परीक्षण केंद्रों में जाकर ज़्यादा से ज़्यादा किसानों का पंजीकरण कराया है, जिसके एक कारण उन किसानों का उत्थान हो सके और साथ ही हम कृषि छात्रों और किसानों को एक मंच पे लाने की ही सोच रहे हैं। तीस चौथा जो है वो है किसान पुत्र पाठशाला, जिसके तहत हम निःशुल्क नोट्स जो हैं, दस्तावेज़ जो हैं किसी भी कृषि प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए ये हम स्टूडेंट्स को प्राप्त करवाते हैं हैं। तो चलिए सबसे पहले हम ये जान जाते हैं कि ये सदस्यता हासिल करने के लिए हमें कौन सी वेबसाइट पे जाना होगा, जिसके लिए हमें W W W dot UPASO dot in slash nomination पे ये जाना हो। जै, जैसे ही हम W W W dot UPASO dot in slash nomination पे क्लिक करेंगे, हमें महत्वपूर्ण जानकारी मिल जाएगी। कि जैसे कि अगर किसी ने अभी तक membership आईडी नहीं प्राप्त की है तो उसके लिए यहाँ पे लिखा हुआ है सदस्यता प्राप्त करने के लिए यहाँ क्लिक करें, तो हमें वहाँ पे क्लिक करना होगा। यहाँ पे हमें एक पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो लगानी होगी, अपना पूरा नाम लिखना होगा, फिर अपना ईमेल एड्रेस जो है वो डालना होगा, मोबाइल नंबर डालना होगा, डेट ऑफ बर्थ जो है वो डालना होगा। उसके लिए सबसे पहले आप जो ईयर है वो सेलेक्ट कर लें तो वो आपको इजी हो जाएगा। फिर अपने फादर्स नाम जो है वो डालना होगा, प्रोफेशन आपको डालना होगा। अगर आप स्टूडेंट हैं तो स्टूडेंट, प्रोफेसर हैं तो प्रोफेसर, फार्मर, साइंटिस्ट या एग्रीकल्चर ऑफिसर। उसके बाद यहाँ पे आपको जेंडर जो है वो सेलेक्ट करना है, मेल, फीमेल्स या अदर। अगर आप स्टूडेंट हैं तो आप किस यूनिवर्सिटी में हैं या किस कॉलेज में हैं वो आपको मेंशन करना होगा, और कौन सा कोर्स परस्यू कर रहे हैं, जैसे कि MSc agronomy, MSc soil science, PhD या फिर बीएससी एग्रीकल्चर ऑनर्स, तो वो आप यहाँ पे डाल सकते हैं। साथ ही लास्ट में आपको अपना पूरा एड्रेस जो है वो यहाँ पे मेंशन करना होगा और फिर फिर सबमिट करना होगा। जैसे ही आप सबमिट का ऑप्शन डालते हैं हैं तो हमारा पेमेंट गेटवे जो है वो खुल जाएगा और दस रुपये इन्वेस्ट करके आप membership आईडी जो है वो आप प्राप्त कर पाएंगे। अगर किसी स्टूडेंट ने ये ऑलरेडी UPASO membership आईडी जो है वो प्राप्त कर रखी है, लेकिन अब वो अपना membership आईडी भूल गए हैं हैं तो वो यहाँ पे सदस्यता आईडी प्राप्त करने के लिए यहाँ लॉगिन करें, ये वहाँ पे क्लिक करें। ये ईमेल एड्रेस जो आपने सदस्यता प्राप्त करते टाइम पे डाला होगा वो यहाँ पे डालें और फिर अपना डेट ऑफ बर्थ डालें ये और फिर आप लॉगिन करेंगे तो आपको वो अपना UPASO की जो आईडी होगी वो आपको मिल जाएगी। ठीक है, फिर लास्ट में आपका आ गया Nomination form। तो सबसे पहले आपको UPASO membership आईडी जो कि आप भूल गए हैं या फिर अभी तक नहीं ही प्राप्त किया है तो वो प्राप्त करके ये दस रुपये का इन्वेस्ट करके आप membership आईडी प्राप्त कर लेंगे और फिर सब लास्ट में आप यहाँ पे ये अपनी UPASO की आईडी जो है है वो डालेंगे और फिर डेट ऑफ बर्थ जो है अगर आप वो सेलेक्ट करेंगे, डेट ऑफ बर्थ जो है वो आप सेलेक्ट करेंगे तो फिर आप जो Nomination form है वो आप प्राप्त कर सकें। जैसे ही हमने UPASO की आईडी और अपना डेट ऑफ बर्थ डाला वैसे ही हमारा Nomination form जो है वो खुल के आ जाएगा। उसमें सबसे पहले हमें आधार कार्ड डालना होगा। अगर आप किसी पद पे थे या नहीं थे ये तो वो यहाँ पे आपको मेंशन करना होगा। ये पूरा ऑप्शनल है। अगर मतलब अगर आपका करंट में कोई एक्सपीरियंस नहीं है तो आप छोड़ सकते हैं और अगर आपके पास कोई पोस्ट थी तो वो आप मेंशन कर सकते हैं। जैसे सपोज़ कि आप डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट हैं तो यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट डाल दीजिए। फिर आपका आएगा कि आप आप किस पद के लिए जो है नॉमिनेट करना चाहते हैं खुद को, तो यहाँ पे क्लिक करिए। सपोज़ कि आप डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट थे तो अब आप अपर पोस्ट के लिए जाना चाहते हैं तो आप स्टेट एट और फिर यहाँ पे जो भी आपको पोस्ट चाहिए होगी सपोज़ की प्रेसिडेंट, तो वो आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। फिर आप अपना ब्लॉक डाल सकते हैं, तहसील डाल सकते हैं, डिस्ट्रिक्ट डाल सकते हैं, रीजन डाल सकते हैं, डिवीज़न डाल सकते हैं, लेकिन ये सब ऑप्शनल है।
अगर आपको डालने का मन है तो आप डालें, नहीं डालने का मन है तो नहीं भी डाल सकते हैं। और लास्ट में आपका उत्तर प्रदेश जो है वो स्टेट आ जाएगा। ये सब फिल करते ही जैसे आप सबमिट करेंगे ये तो आपका फिर से एक पेमेंट गेटवे खुलेगा और पचास रुपये इन्वेस्ट करके आप अपना नॉमिनेशन जो है है वो वो कर सकते हैं। तो इस तरीके से ये आपको ये नॉमिनेशन और membership आईडी जो है वो प्राप्त करनी है। एक चीज़ और कि अगर आपने मेंबरशिप UPASO की जो आईडी आपने डाली थी ही और डेट ऑफ बर्थ जो है वो डाला था और अगर आप फिर से रिफ़्रेश कर देंगे ये या रीलोड करेंगे पेज तो आपको फिर से जो है ना मेंबरशिप लॉगिन आईडी जो है वो डालनी पड़ेगी। तो इसलिए रिफ़्रेश ना करें, ये एक बार में अपनी सारी चीज़ें पढ़ के ये और अच्छे से उसको फिल करके और फिर सबमिट करके अपना पेमेंट गेटवे के थ्रू नॉमिनेशन और membership आईडी प्राप्त कर लें।